Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। कल हमने ख्याति के अंदर औसत लाभ का सवाल देखा था, आज भी हम दूसरा सवाल औसत लाभ का ही ले रहे हैं। आपको बता दूँ कि ख्याति का ये सवाल परीक्षा में बोर्ड के अंदर सेक्शन डी में चार मार्क्स का पूछा जाता है, ठीक है। तो अब पेपर स्टाइल भी आ गई है, मैं कल या परसों एक वीडियो में आपको पूरी पेपर स्टाइल बता दूँगी, कौन से सवाल आएँगे वो भी आ गया है। सवाल देखते हैं हम। महेंद्र और प्रवीण एक पेढ़ी के साझेदार हैं। तीन और दो के प्रमाण में लाभ हानि बांटने वाले साझेदार हैं। वे लाभ हानि वितरण का प्रमाण बदलकर एक एक करना चाहते हैं, इसलिए ख्याति का मूल्यांकन करना निश्चित किया है। साझेदारी करार के अनुसार ख्याति अंतिम चार वर्ष के लाभ, चार वर्ष का लाभ, ये खरीदी के वर्ष नहीं है, औसत लाभ से पाँच वर्ष खरीदी के, यहाँ ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है इतना, बराबर। तो <clears throat> चार वर्ष का लाभ ये लिख दिया, उसमें चौ-, तीसरे वर्ष लाभ नहीं हुआ है, कंस में है सवाल, इसलिए इसका मतलब होता है कि हानि हुई है, ठीक है। तो ये हानि है, बाकी सब लाभ है। कल बताया था चढ़ते क्रम में लाभ इस तरह से होना, ये एवरी ईयर लाभ बढ़ा है, एवरी ईयर, तो इसमें भारित पद्धति ज़्यादा योग्य है। पर लाभ हुआ, लाभ हुआ, हानि हुई, लाभ हुआ पर उतरते क्रम में इससे कम हो गया। यहाँ पर भी लाभ हुआ है, लाभ हुआ, हानि नहीं हुई, ठीक है, पर ये क्या हुआ, कम हो गया ना लाभ, फिर बढ़ा, फिर बढ़ा, तो चढ़ता उतरता क्रम रहता है। लाभ एवरी ईयर कंटिन्यू बढ़ता ही गया, दो में से दो बीस, फिर दो बीस होना चाहिए था, दो तीस होना चाहिए, पर एक नब्बे कम हो गया। तो जब लाभ में कोई क्रमशः वृद्धि ना होना तो आपको योग्य पद्धति बोले तो सरल, और कुछ ना कहे तो आपको जो योग्य लगे, कुछ भी ना कहे तब आपको अपनी मर्जी से ये दिमाग लगाना है। इसमें कौन सी पद्धति होगी औसत, इसमें कौन सी पद्धति होगी भारित। लेकिन कुछ कहे कि इसमें आप सरल से गिनो तो आपको सरल से गिनना, इसमें आप भारित से गिनो तो गिन ही नहीं सकते, पूछेंगे नहीं, फिर भी कहे तो आपको जैसा कहे वैसा। यहाँ पर स्पष्ट बोल दिया औसत लाभ तो हमें दिमाग नहीं लगाना है, कुछ नहीं कहा है तो हमें अपना दिमाग नहीं लगाना, औसत लाभ बोला औसत लाभ कर लो, और वही चलती भी है। लेकिन कहे तो आपको कुछ सोचना ही नहीं है, उसी पद्धति से आगे बढ़ना है। कुछ ना कहे तब दिमाग लगाना है, क्या करना है। अब तो इसके लिए हम सूत्र लगाएँगे औसत लाभ बराबर कुल लाभ बट्टे में कुल वर्ष। तो हम लाभ का टोटल करेंगे। अब लाभ का टोटल तो साठ और अस्सी, एक लाख चालीस हजार, एक लाख चालीस और तीस, एक लाख सत्तर हजार, तो प्लस हुआ एक लाख सत्तर हजार।
और माइनस हुआ बीस हज़ार। आपको समझाने के लिए इस तरह से लिख रही हूँ, वरना डायरेक्ट ही लिख देते टोटल। कितना हुआ? एक लाख पचास हज़ार। तो यहाँ पर डायरेक्ट एक लाख पचास हज़ार ही लिखना है, पर क्या किया हमने, ये प्लस वालों का तीनों का टोटल क्या, उसमें से माइनस क्या कर दिया हमने, घटा दिया। ठीक है, तो <clears throat> अब यहाँ पर हम लिखेंगे कुल लाभ है एक लाख पचास हज़ार। वर्ष कितने गिनेंगे? तीन, क्योंकि तीन में ही लाभ है नहीं। कुल कितने वर्ष है? चार, तो हमें चार के चार ही वर्ष लिखने हैं। यहाँ पर एक लाख पचास हजार भाग चार, तो हुए तीन लाख सॉरी सैंतीस हजार पाँच सौ। ये क्या हुआ? औसत लाभ मिला। अब ख्याति ढूंढने, ख्याति बराबर औसत लाभ गुणा खरीदी के वर्ष। औसत लाभ है सैंतीस हजार पाँच सौ। खरीदी के वर्ष, खरीदी के वर्ष कितने दिए थे सवाल के अंदर? पाँच वर्ष, तो हमें यहाँ पर पाँच वर्ष लेने हैं, बराबर। तो खरीदी के वर्ष गुणा पाँच, तो उत्तर आएगा एक लाख सत्तासी हजार पाँच सौ। ये रही ख्याति। औसत लाभ की पद्धति। आज हम भारित वाली पद्धति भी देख लेंगे। औसत वाली पद्धति बहुत सरल है, पर इसमें एक हानि आ रही थी और इसमें सब लाभ ही था, और इसमें लाभ और हानि दोनों था, तो मुझे लगा दोनों पद्धति सिखा दो, ठीक है, वरना पद्धति बहुत सरल है। अब हम औसत वाली पद्धति लेंगे। हम देख रहे हैं उदाहरण नंबर तीन, दो हज़ार तेरह चौदह, चौदह पंद्रह, पंद्रह सोलह, सोलह सत्रह का लाभ दिया हुआ है, क्रमशः लाभ बढ़ रहा है। आपको सवाल में स्पष्ट बोला है भारित औसत पद्धति से रकम की गणना कीजिए, लेकिन इसमें खरीदी के वर्ष नहीं दिए गए हैं, ठीक है ना। तो सिर्फ इसमें भारित लाभ की गणना की गई है। उदाहरण चार के अंदर खरीदी के वर्ष दिए गए हैं तीन, ठीक है। तो <clears throat> हम पहले उदाहरण तीन में सिर्फ भारित लाभ ढूंढना सीखेंगे। तो क्या है, मैंने जो सवाल है पूरा लिख लिया है यहाँ पर। दो हज़ार तेरह चौदह से पंच चौदह पंद्रह, पंद्रह सोलह, सोलह सत्रह उनका भार लिखा है, लाभ लिखा हुआ। अब हमें उसको भार देना है। जो पहला वर्ष है उसको एक, चौदह के बाद होता है पंद्रह, दो, पंद्रह के बाद सोलह और फिर सत्रह, उसको क्रमशः इस तरह से भार देना है। अगर आपकी किताब में सवाल क्रम में नहीं दिया गया हो तो आपको ये वर्ष पहले क्रम में बिठाना है, क्रम में ना हो तो क्रम में बिठाओ, फिर भार क्रम में ही देना है। चौदह के बाद पंद्रह आएगा तो इसको दो ही देना, एक दो फिर तीन चार, ऐसा नहीं कि इसको एक इसको दो अपने मन से कर दो, जो ज़्यादा रकम है ऐसे नहीं करना है। वर क्रम में वर्ष, क्रम में वर्ष लगाना और भार भी क्रम में ही देना। अब क्या करना है, भारित लाभ मतलब भार और लाभ का गुणा, उसको बोलते हैं भारित लाभ। दोनों का क्या करना है, गुणा करना।
चार एक कम चार मतलब चालीस हज़ार, पाँच दूनी दस यानी एक लाख, छः तिया अठारह एक लाख अस्सी हज़ार और सात चौक अट्ठाईस दो लाख अस्सी हज़ार। अब क्या करना है, तो पहले सूत्र देखो, आपको सूत्र याद होना चाहिए। भारित औसत लाभ का मतलब क्या है, कुल भारित लाभ बट्टा कुल भार। तो लाभ को अब भूल जाओ, क्या बोला है, पहले औसत लाभ में क्या था, कुल लाभ, तो लाभ का टोटल क्या है, यहाँ पर क्या बोला है, भारित लाभ चाहिए कुल, तो इसका टोटल करना है हमें, ठीक है। ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पर भी ज़ीरो, आठ और आठ सोलह, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, ज़ीरो, दो तीन चार पाँच छः, छः लाख। कितना टोटल हुआ, कुल भारित लाभ हुआ छः लाख। अब कुल भार, भार का टोटल करेंगे चार और तीन सात, सात और दो नौ, नौ और एक दस। तो भार का बोला है कुल भार, कुल वर्ष नहीं, क्या बोला है, कुल भार, तो कुल भार हो गया दस, तो एक एक जीरो गया, कितना आया साठ हजार। ये भारित औसत लाभ मिला। ये भारित औसत लाभ इस तरह से ढूंढना है, ठीक है। और एक सवाल की इसी तरह, ये भारित औसत लाभ अभी हमने इसमें ख्याति नहीं ढूंढी क्योंकि आपके सवाल में खरीदी के वर्ष दिए गए नहीं, सिर्फ भारित लाभ ढूंढने को कहा गया। अब हम देखेंगे उदाहरण नंबर चार। उदाहरण चार के अंदर पाँच वर्ष का लाभ है, यहाँ पर दिया है भारित औसत लाभ की गणना करो और खरीदी के वर्ष कितने दिए गए हैं, तीन। तो यहाँ पर खरीदी के वर्ष दिए गए, तो हम इसमें खरीदी के वर्ष दिए गए तो इसमें हम ख्याति ढूंढेंगे। इसके आधार पर आप ख्याति की गणना कीजिए, ख्याति की रमत रकम की गणना करनी है, ठीक है। तो मैं सवाल यहाँ पर लिख रही हूँ, लिख लिया मैंने सब। अभी हमें क्या करना है, सब क्रम में ये पहले देखना है, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, ठीक है, बाहर देना है उसको, एक दो तीन चार और पाँच, एक गु, एक गुणा आठ अस्सी हज़ार, बारह दूनी चौबीस दो लाख चालीस हज़ार, चौदह तिया अड़तालीस सॉरी बयालीस चार लाख बीस हज़ार, सॉरी, फिर सोलह गुणा चार छः लाख चौंसठ, सोलह चौक चौंसठ छः लाख चालीस हज़ार, फिर सत्रह गुणा पाँच पिचासी आठ लाख पचास हज़ार, बराबर। अब क्या करना है, सूत्र लगाना है आपको। सूत्र में क्या लिखा हुआ है, भारित औसत लाभ में कुल भारित लाभ बट्टा कुल भार, भारित लाभ मतलब इसका टोटल और भार, तो एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह। अब हम इसका टोटल करेंगे। वैसे तो हम फट ऐसे भी कर लेते हैं फटाफट, पर अगर आपको कैलसी का उपयोग करना है तो आप कैलसी से भी टोटल अस्सी हज़ार दो लाख चालीस हज़ार, चार लाख बीस हज़ार, छः लाख चालीस हज़ार और आठ लाख पचास हज़ार। आपका टोटल हुआ है बाईस बाईस लाख तीस हज़ार। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं बाईस लाख तीस हज़ार। अब यहाँ पर लिख देंगे वो कुल भारित लाभ बाईस लाख तीस हज़ार। और भार हमें कितना मिला है? पंद्रह। तो यहाँ पर लिख देते हैं पंद्रह भाग पंद्रह। कितना हुआ? तो एक लाख अड़तालीस हज़ार, देखो यहाँ पर पॉइंट है है ना, तो एक लाख अड़तालीस हज़ार छियासठ पॉइंट सिक्स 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 है ना, तो उसको हम बना देंगे सिक्सटी सेवन। एक लाख अड़तालीस हज़ार छियासठ, सॉरी यहाँ पर एक छः, एक लाख अड़तालीस हज़ार छः सौ छियासठ पॉइंट है ना, फिर सिक्स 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 चार बार है, तो उसको हम बना देंगे सात, ठीक है। और आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हो, एक लाख अड़तालीस हज़ार, पाँच या पाँच से अधिक होना तो एक इसमें प्लस कर देना है, तो छः का हो जाएगा सात, पाँच लाख अड़तालीस हज़ार छः सौ सड़सठ। ये बन गया आपका औसत भारित लाभ। औसत भारित लाभ आपको पूरे वाक्य में लिखना है, मुझे भी वीडियो में थोड़ा फटाफट समझाना है इसलिए। औसत भारित लाभ मिला, औसत भारित लाभ आपको मिला एक लाख अड़तालीस हज़ार छः सौ सड़सठ। खरीदी ख्याति ढूंढनी है, सिर्फ भारित लाभ नहीं ढूंढना है, इसमें ख्याति भी ढूंढनी है। उस सवाल में सिर्फ भारित लाभ ढूंढना था, यहाँ पर ख्याति भी ढूंढनी है, ठीक है। तो भारी औसत भारित लाभ गुणा खरीदी के वर्ष, खरीदी के वर्ष शुरुआत में हमने कितने देखे थे हमारे सवाल में, कितने खरीदी के वर्ष? तीन। सवाल में खरीदी के वर्ष दिए गए हैं तीन, तीन वर्ष खरीदी के हैं, तो हमें यहाँ पर तीन से गुणा करना है यहाँ पर, ठीक है। अब हम कैलसी का उपयोग करेंगे, जो रकम हमारे पास है ही गुणा तीन, तो आया पै चार लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। फिर भी हम इस तरह से गणना करें थोड़ी रकम बदल जाएगी, तो हम ये रकम लिख देते एक लाख अड़तालीस हज़ार छः सौ सड़सठ गुणा तीन। देखो थोड़ी रकम हो गई चेंज, तो आपको ये बात का खास ध्यान रखना है। चार लाख छियालीस हज़ार एक बराबर है, ये है ख्याति।
इस तरह से। तो ये आपको मिला भारित। तो दो पद्धति हमारी यहाँ पर हो गई क्लियर। कुल चार पद्धति है, दो सबसे इजी पद्धति, उसके मैंने चार सवाल करवाए, एक लाभ वाला, लाभ और हानि वाला, दोनों औसत लाभ करवाए, दोनों इसमें सिर्फ भारित लाभ ही है, इसमें कोई चेंज नहीं है। इसमें भारित लाभ सिखाया और इसमें भारित लाभ के बाद ख्याति भी। चार सवाल हमने किए। अब हम आगे देखेंगे तीसरी पद्धति, अपेक्षित लाभ और फिर पूंजीकृत लाभ। चार में से दो पद्धति हो गई, चार मार्क का बोर्ड में सवाल पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बाकी की पद्धति कल देखेंगे हम।